Hello my YouTube family, good morning. कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और हमेशा मैं यही चाहूँगी आप लोग हमेशा अच्छे रहें, स्वस्थ रहें। भगवान से प्रे करती हूँ कि आप लोग हमेशा खुश रहें, अपनी फैमिली में व्यस्त रहें। तो मैंने अपना मॉर्निंग ड्रिंक ले लिया है, सिर्फ गर्म पानी, और ये है फैमिली वालों के लिए, जैसे हस्बैंड के लिए ये दूध और सुबह में मैं किसी को चाय नहीं देती हूँ, मैं अपनी फैमिली वालों को भी मैं <laughs> चाय वाय पीने की आदत जो है ना छुड़ा दी हूँ। तो बाबू के लिए वही दूध मैंने दिया और ससुर जी को मैंने दूध और फ्रूट वगैरह, ये ड्राइंग रूम में बैठ के पेपर पढ़ते रहते हैं ना, तो वहाँ पे मैंने दे दिया और हस्बैंड को रूम में वो थे तो वहाँ पे मैंने दे दिया। और अभी मैं कर रही हूँ अपना एक्सरसाइज। बेटी को स्कूल भेज दिया, सारा काम वाम हो गया, मैं नहा चुकी हूँ यहाँ पर और मेरा किचन का आधा काम हो जाता है, फिर उसके बाद ही मुझे टाइम मिलता है एक्सरसाइज करने का, तो मैं करती हूँ। इसके बाद जाके फिर मैं रोटियाँ वगैरह बनाती हूँ और क्योंकि दस बजे तक मुझे खाना कंप्लीट करना होता है, दस बजे तक डाइनिंग टेबल पर खाना रख देना होता है <laughs> क्योंकि हस्बैंड खा कर के क्लिनिक जाते हैं और ससुर जी को भी दवा खाना होता है, तो टाइम फिक्स रहता है, मतलब दस बजे तक हर हाल में देना है सब कुछ, खाना पीना बना के एकदम पूरा रेडी करके। तो बस यहाँ पे मैं कर लूँगी एक्सरसाइजेस और बहुत सारे लोगों ने एक्सरसाइजेस, ये वाली एक्सरसाइज वाली मशीन ले लिया है, तो कौन-कौन एक्सरसाइज करना स्टार्ट कर दिया है आज की वीडियो में कमेंट करिएगा, ठीक है। और कैसा फील हो रहा है इससे एक्सरसाइज करके। और हाँ, कई लोग जब शुरू करते हैं ना कोई भी न्यू एक्सरसाइज जो मैं बताती हूँ, तो फिर वो लोग बोलते हैं, आकर कमेंट करते हैं कि दीदी ये वाले एक्सरसाइज तो मुझे बॉडी पेन हो रहा है, यहाँ पेन हो रहा है, वहाँ पेन हो रहा है, यहाँ दर्द हो रहा है। तो आप लोग बिल्कुल भी घबराए ना, जब हम कोई भी चीज़ न्यू करते हैं ना तो उसका हमें इफ़ेक्ट पड़ता है। तो जैसे एक्सरसाइजेस ही अगर हम न्यू न्यू एक्सरसाइज करेंगे ना हर बॉडी पार्ट का, तो उसी तरह से आपको फिर अलग-अलग तरह से अलग-अलग जगह पर दर्द होगा, जैसे जो एक्सरसाइज रहता है। तो आप इससे बिल्कुल बिल्कुल भी घबराएं ना, ये चीज़ हमें भी होता है और सभी को होता है। तो आप जैसे हफ्ता दस दिन कर लोगे ना, फिर आपकी बॉडी को हैबिट हो जाएगी उस एक्सरसाइज की, तो बिल्कुल भी पेन नहीं होगा, ठीक है। तो मुझे भी हुआ था ये एक्सरसाइज मैं कर रही थी ना, जब मैं एक दो दिन उधर शुरू में की थी, हालांकि मैं तो एक्सरसाइजेस करती हूँ तो मुझे ज़्यादा पेन नहीं हुआ, बट ये, ये एक्सरसाइज करने से पैर, कमर, पेट और हाथों पर ज़्यादा जोर पड़ता है। और ज़्यादातर एक्सरसाइज देखिए अभी मैं बैठी हूँ तो कमर पर भी जोर पड़ रहा है, ठीक है। और हम लोग जो हैं मेन, मैं अपना बताऊँ, और आप में भी से बहुत सारे लोग होंगे माँ लोग जो कि सिजेरियन बेबी हुआ है उनको, तो हम लोग को एनेस्थेसिया की जो सुई लगती है रीढ़ की हड्डी में, उससे थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। बहुत देर तक झुक के नहीं काम कर मिलता है और बहुत देर तक बैठ के नहीं काम कर मिलता है। तो इस ये जो एक्सरसाइज कर रही हूँ मैं, उसमें काफ़ी बैठ के करना पड़ रहा है ना। मैं जो खींचती हूँ इसको ये देखिए अभी मैं जब खींच रही तो देखिए एक टाइम पर मतलब आ, मेरी जो पूरी बॉडी है मेरे कमर पर आकर रुक रही, ये देखिए ये देखिए, है ना। तो मेरी पूरी बॉडी का जो भार है वो कमर पे आके रुक रहा है। तो मुझे दो तीन दिन तक कमर में मेरे पेन हो रहा था, बट मैं जान रही हूँ कि एक्सरसाइज ये सब न्यू है तो इस वजह से हो रहा है, बट अभी बिल्कुल भी नहीं होता है। और हाँ, उधर मेरे हाथ के जो फिंगर ऐसे मैं पकड़ी हूँ ना, बहुत मतलब ताकत लगा के इसको खींचनी होती है तो पूरा जोड़ फिंगर पर भी पड़ते हैं, तो हाथों में और ये फिंगर भी मेरे दर्द हो रहे थे, तो अब नहीं हो रहा है। तो आप लोग का भी स्टार्टिंग में ऐसे ही होगा, तो इससे बिल्कुल भी आप लोग घबराइएगा मत, वो सही हो जाएगा हफ्ते दिन में, ठीक है। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कौन-कौन लोग एक्सरसाइज करने लगे हैं और कौन-कौन लोग एक्सरसाइज जब करते हैं तो मेरी वीडियो लगाते हैं, वो भी बताइएगा। <laughs> वैसे तो आप लोग डेली वीडियो देखते हो तो एक्सरसाइजेस जो हैं वो याद ही हो जाते हैं। तो और बहुत सारे लोग वैसे बताते हैं कि दीदी मैं जब खाना खाती हूँ, जब मैं एक्सरसाइज करती हूँ तो आपकी वीडियो लगा करके रख लेती हूँ, तो मैं बहुत मोटिवेट होती हूँ, तो मेरे अंदर जुनून जोश आता है, तो फिर मैं बहुत अच्छे से उस चीज़ को कर पाती हूँ। <laughs> तो बहुत अच्छी बात है और ऐसा होता भी है, मेरे साथ भी ऐसा होता था। जब मैं स्टार्टिंग में बत्तीस बार मैंने शुरू किया वेट लॉस के लिए, बत्तीस बार जब मैं करती थी तो मैं सर की वीडियो लगा करके रखती थी, तो मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट होती थी, बहुत ज़्यादा मेरे अंदर एनर्जी, मेरे अंदर जज्बा, जोश आता था। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक्सरसाइज कर लिए हैं और एक्सरसाइज मैंने आज चालीस मिनट किया था। और एक्सरसाइज करके थोड़ा सा कमर में दर्द होने लगता है, तो बस यहाँ पे मैं थोड़ा सा लास्ट में बॉडी को सीधा करके थोड़ा सा वो करती हूँ कि सही हो जाए वो दर्द। और ये वाला एक्सरसाइज लास्ट में ज़रूर करें आप, इससे पेट की चर्बी भी ख़त्म होती है। और लास्ट में जैसे एक होता है ना, किसी चीज़ को शुरू करना और किसी चीज़ को एंड करना, तो इस वाले एक्सरसाइज से एंड करना चाहिए जो मैं लेट करके कर रही थी। और उसको तीस सेकेंड तक रोक कर रखें, मैं तो एक एक मिनट तक रोक लेती हूँ, बट मैं तीस सेकेंड तक आप लोग रोक के रखिएगा। और ये मैं बता रही हूँ, देखिए ये जो कुर्ता था एक्सल है, ठीक है, ये जब मैंने वेट लॉस के बाद मैंने आ, ये कुर्ता लिया था, तो एक्सल डर डर के ली थी, पता नहीं होगा कि नहीं होगा, बट ये इतना ढीला था तो मैंने टाइट किया था। और ये जो अभी मैं दिखा रही हूँ कितना ढीला हो गया है, ये इंचेस मैंने अपना मैजिकल ड्रिंक पी करके मैंने किया था, जो एक मैं मैजिकल ड्रिंक की मैं इस पर वीडियो भी डाली हूँ, उसको पी के मैंने सिक्स इंचेस लूज़ किए थे मात्र इक्कीस दिन में। तो एक्सल कुर्ती लिया था, उसको फिटिंग भी किया, उसके बाद जब मैं ग्रीन टी पी, बत्तीस बार अच्छे से किया, एक्सरसाइज किया, सॉरी ग्रीन टी मैं बोल रही, मैजिकल ड्रिंक, तो मेरा ये सिक्स इंचेस लूज़ हुआ था। तो उसके बाद से ये देखिए मेरा टाइम हो गया है नौ बज के चालीस मिनट हो रहा था, मैं राइट नौ बजे एक्सरसाइज की थी। तो मेरा फास्ट भी जो है इंटरमीडिएट फास्टिंग में करती हूँ ना तो वो मेरा टूट गया है। आठ बजे ही हो जाता है बट आठ आठ बजे नहीं खाती हूँ मैं। गर्म पानी वगैरह ही सिर्फ़ पीती हूँ, उसके बाद एक्सरसाइज करने के बाद ही खाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने बादाम और अपना फ्रूट ले लिया है, मैं किचन में रख ली हूँ। हम लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता है कि मतलब सुबह में बैठ के स्पेशली मैं वीडियो भी बना लूँ और बैठ के आराम से खाऊँ फ्रूट। तो देखिए, खुद के लिए जब टाइम देना होगा, खुद के लिए जब टाइम निकालना होगा ना तो इसी तरह से टाइम को मैनेजमेंट करना होता है। अब हो सकता है बहुत सारे लोग बोले कि अब खाना बनाते वक्त खा रही हैं तो मैं क्या करूँ? नहीं है टाइम मेरे पास और मुझे भूख लगी है तो मैं जब भूख लगता है तो उस टाइम ही खाना चाहिए, बहुत ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए तो उसका उल्टा रिएक्ट होने लगता है आपकी बॉडी में। तो बस मैं रोटी बनाते समय ही अपना फ्रूट जो है, अपना ब्रेकफास्ट है, मैंने वो कर लिया था। ये मैंने फैमिली वालों के लिए निकाल दिया है खाना और यहाँ पे सैलेड मैं बाद में काट रही हूँ अभी मतलब तुरंत खाना निकालने के बाद जल्दी से मैंने <laughs> फटाफट से काट दिया था, पहले नहीं काट पाई थी। तो ये मैं अपना प्लेट लगा रही हूँ, ये है मेरा लंच। और <clears throat> ये रोटी, आधी रोटी मैं बाबू के लिए ली हूँ। तो ये हो गया मेरा लंच थाली, बिल्कुल हेल्दी सा। ये तुरई की सब्ज़ी बहुत कम ऑयल में, ये मैंने ओट्स बनाया है क्योंकि ओट्स और दाल के साथ सब्ज़ी के साथ खाने में बड़ा मज़ा आ रहा है। जो चावल वगैरह और रोटी वगैरह खाने की एक क्रेविंग होती है ना, वो ख़त्म हो जा रहा है उससे। तो ये बस मैंने दही और दाल ये सब ले लिया है।
तो खा लूँगी मैं खाना, अपना लंच में लेकर के आ गई हूँ। और ये रोटी मैं बाबू को खिलाऊँगी। मैं रोटी और चावल नहीं खा रही हूँ, ठीक है? आप लोग मेरी थाली में देखते होंगे। चावल की जगह पे मैं ओट्स बनाती हूँ। जब मेरा मन होता है कि आज चावल खाने का मन कर रहा है तो मैं ओट्स बना लेती हूँ। ये देखिए, प्लेन ओट्स, इसमें कुछ भी नहीं डाला, बस पानी डाल के और बना लेती हूँ। सैलेड लिया है, तुरई की सब्ज़ी, दाल, दही। आज दाल ले लिया है तो खाने की क्वांटिटी ज़्यादा हो गई है तो इतना सारा <laughs> ले ली थोड़ा थोड़ा करके ज़्यादा हो जाता है, ज़्यादा ही लग रहा है मुझे। तो नहीं खा मिलेगा तो मैं क्या करूँगी ना, ओट्स थोड़ा सा ही खाऊँगी और रख दूँगी, बाद में मैं खा लूँगी। ओट्स को तो शाम को मैं दूध वगैरह में भी खा सकती हूँ, बट दाल, सब्ज़ी, दही, सैलेड ये तो मैं पूरा फिनिश करूँगी, क्योंकि यही एक 24 घंटे में यही एक मेरी थाली होती है जिसे मैं भरपेट खाना खाती हूँ। और ये बहुत ज़रूरी भी होता है कि एक बार हमें हेल्दी खाना खाना ही होता है और वो भी पूरा भरपेट। कहते हैं कि ब्रेकफास्ट और लंच आपका अच्छा होना चाहिए, मतलब भरपेट आप खाओ। और डिनर जो है बिल्कुल लाइट होना चाहिए, लाइट डिनर करना चाहिए। बाबू भी मेरा सैलेड खाएगा, दाल, रोटी और सब्जी भी खाएगा। <laughs> मैं उसको थोड़ा थोड़ा हर चीज़ खिलाती हूँ तो उसको अच्छा लगने लगा है, सब चीज़ अब खाता है। ऐसे ही बच्चों को भी अपने साथ आप लोग लेकर के जो भी खिला खाते हैं वो बच्चों को खिलाएं, तो इससे बच्चों की सेहत भी सही रहेगी और उनको हर चीज़ खाने की आदत हो जाएगी, उनको अच्छा लगने लगेगा। नहीं तो बच्चे बड़े नौटंकी करते हैं, ये नहीं खाऊँगी, वो वो नहीं खाऊँगी, वो नहीं खाऊँगा, ऐसे करके। तो शुरू से ही आदत अगर आप डाले रहेंगे ना तो बच्चा भी हर चीज़ खाएगा, ठीक है?
तो एक सिस्टर का कमेंट है, उनका नाम है अंजू सिंह। उनका कहना है कि हाय मैम, प्लीज़ मुझे बताइए कि मेरा वेट तो लॉस हो रहा है बट टमी नहीं कम हो रहा है। तो डियर देखिए, उसके लिए एक्सरसाइज करना पड़ेगा और चावल आप बिल्कुल अवॉइड करिएगा, बिल्कुल मत खाइएगा। और मॉर्निंग एक लीटर आप खाली पेट गर्म पानी पीजिए सिप सिप करके, ठीक है, जैसे चाय पिया जाता है उस तरह से। और पेट का स्पेशली एक्सरसाइज करिए। मेरे चैनल पे बहुत सारे पेट एक्सरसाइज वीडियो आपको मिल जाएंगे रिसेंट में ही, तो वही सब आप एक्सरसाइज करिए, आपको रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको एक रेसिपी बताऊंगी जो कि बहुत ही यमी, आप वेट लॉस की जर्नी में ईजिली खा सकते हैं। चने का दाल मैंने भिगोया था, उसमें लहसुन, थोड़ी सी जीरा, हरी मिर्च और धनिया डाल दिया है। पूरा इसको पीस लेंगे अच्छे से ग्राइंडर जार में और इसमें थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार और हल्दी डाल दिया है मैंने। ये मैं फैमिली वालों के लिए बना रही हूँ, तो पैन में ऑयल डाल के बस ऐसे फैला दिया है टिक्की टाइप का, ये हो जाएगा उनके लिए। और मैं अपना बनाती हूँ और इस तरह से आप लोग भी खाइएगा। हल्का सा मैंने घी अपने हाथों में बस लगाया था ताकि इससे जब मैं इसमें इडली वाले बर्तन में डालूँगी तो अच्छे से निकल जाए होने के बाद। इस तरह से मैं इडली वाले बर्तन में डाल दूँगी। हाँ, अगर आपके पास इडली वाला बर्तन नहीं है या फिर आप माइक्रोवेव में नहीं बना सकते, मैं इसको माइक्रोवेव में बनाऊंगी, तो आप क्या करिएगा ना, जो फरा बनाने वाला जो बर्तन होता है और जो लोग माइक्रोवेव में बनाएंगे, बहुत थोड़ा सा, ये कांच के बर्तन में मैं बना रही हूँ, बहुत थोड़ा सा पानी डालिएगा, इस तरह से रख दीजिएगा और पाँच मिनट के लिए रख दीजिएगा। ढक्कन को बंद नहीं करना, बस ऊपर रखना है। पाँच मिनट में ये बन के तैयार हो जाएगा। और जो लोग के पास माइक्रोवेव नहीं है वो लोग जैसे फरा बनाया जाता है ना, तो बस भगोने में आप क्या करिएगा, पानी ले लीजिएगा, गैस पे रख दीजिएगा। जब वो बॉयल होने लगेगा तो उसमें एक जालीदार जो बर्तन नहीं होता है जिस पे फरे बनाए जाते हैं, तो उस जाली वाले बर्तन पर आपको ये बैटर गोल गोल करके उस पर पहले रख देना है। बर्तन जब गर्म हो जाएगा, ऑयल थोड़ा सा लगा लीजिएगा बर्तन में, तो फिर उस पर टिक्की टिक्की टाइप का रख के और नीचे से मतलब फ्लेम जो है तेज़ कर दीजिएगा, तो वो भाप में बन जाएगा। वेट लॉस में आप खा लेंगे ईजिली उसको। तो फिर यहाँ पे मैं चटनी, हरी धनिया और टमाटर की लगा ली है। तो ये चटनी के साथ ही अच्छा लगता है। आप इसको ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं, फैमिली को दे सकते हैं। देखिए ये पूरी फैमिली के लिए खाएंगे लोग और बहुत टेस्टी लगता है। जब ऑयल में ये फ्राई होके बनता है ना तो चटनी के साथ एकदम मज़ा आ जाता है। तो जो लोग वेट लॉस की जर्नी में नहीं है, जो लोग दुबले पतले हैं, इस तरह से इसको बना करके खाइएगा। जो वेट लॉस की जर्नी में है, इस तरह से इडली के बर्तन में आप बना करके खाइएगा। देखिए ये बिल्कुल बन गया है और बहुत फ्लफ़ी फ्लफ़ी सा बना है, बहुत अच्छा सा बना है, टेस्ट बहुत अच्छा था। देखिए ये जाली वाले बर्तन में बनाइएगा आप, ठीक है। बर्तन में पानी रख के ऊपर से रख के इसको बस इसी में आप बैटर को थोड़ा थोड़ा करके डाल दीजिएगा, बन जाएगा बहुत अच्छा।
तो बस सभी को दे दिया मैंने और मैंने भी ले लिया है और मैं चटनी के साथ बहुत इंजॉय करके खा रही हूँ। इतना मज़ा आ गया था खा के। ये सब चीज़ें मैं स्पेशली अपने लिए बनाती हूँ, खाती हूँ। तो इसीलिए आप अपने लिए स्पेशली अलग अपना खाना बनाएँ और वेट लॉस खाना, ठीक है? फिर उसको आप खाइए, ईज़िली आपका वेट लॉस होगा, ओके?
तो मैंने अपना ग्रीन टी बना लिया है और मैं गई थी आज पार्क। तीन चार दिन से इधर बारिश हो रहा था तो पार्क जाना नहीं हो पा रहा था तो मैं बच्चों को लेकर के चली गई थी थोड़ा सा पार्क। और उसके बाद से वहाँ से आई हूँ, टाइम आपने देखा, सात बजने वाला है। तो मैंने अपना ग्रीन टी बना लिया है। एक घंटा हो गया क्योंकि मैं छः बजे के दस पंद्रह मिनट पहले हाँ पंद्रह बीस मिनट पहले ही मैंने वो डिनर किया था। अपना जो भी मैंने बनाया था, बहुत यम्मी था, आप लोग बना करके खाइएगा, बहुत टेस्टी लगता है। और एक तो कोई नुकसान नहीं, मैंने घर वालों के लिए फ्राई वाला बनाया था, ऑयल डाल के अपने लिए मैंने बॉईल कर लिया था। दोनों अच्छा लगता है, काफ़ी अच्छा लगता है। वेट लॉस में भी हम अच्छी अच्छी चीज़ें और हेल्दी चीज़ें बना करके खा सकते हैं, टेस्टी चीज़ें बना करके खा सकते हैं, जो कि नुकसान भी नहीं करेगा और हमें ऐसा भी नहीं लगेगा कि हम वेट लॉस कर रहे हैं और हमें कुछ खाने को नहीं मिल रहा है। बहुत लोग ऐसे बोलते हैं मतलब करते हैं कि वेट लॉस कर रहे हैं और डाइट कर रहे हैं तो कुछ भी खाना पीना नहीं है सब चीज़ें। देखिए, आप थोड़ा सा अपने माइंड को लगाइए कि हम उसी चीज़ को किस तरह से बना करके खाएँ तो हमें नुकसान बिल्कुल भी नहीं करेगा। अब जो मैंने खाया, उन लोग के लिए मैंने ऑयल वाला बना दिया, अपने लिए मैंने उसको भाप पर बनाया, बिल्कुल भी नुकसान नहीं, आप चाहे जितना खा लो, ठीक है। तो तीन मैंने खाया, मेरा पेट पूरा फुल हो गया था, एक मैंने फिर हस्बैंड को दे दिया। तो बहुत ही अच्छा और चटनी के साथ खाया, यम्मी। चटनी में भी कुछ ऐसा नहीं है कि जो कि हमारे वेट पर असर पड़ेगा या फिर वेट बढ़ाएगा। और वो है दाल का, चने का दाल। चना हम वैसे भी खाते हैं, भून के खाते हैं, स्प्राउट करके खाते हैं, चने की दाल बनाकर खाते हैं, तो वो तो ज़ाहिर सी बात है नुकसान नहीं। मसाला मैंने कुछ ऐसा इसमें डाला नहीं, आप चाहे तो थोड़ा सा इसमें, जैसे घर वालों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा गर्म मसाला इसमें डाल सकते हैं, बट बिना गरम मसाले के थोड़ी सी जीरा डालिए, लहसुन, हरी मिर्च और धनिया की पत्ती, इसी से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो वही डाल के मैंने बनाया और काफ़ी यम्मी लगा, भरपेट मैंने खाया और ऐसा भी नहीं लग रहा। और देखिए मेन मेन बात तो ये, मैं यही सब चीज़ें खाती हूँ तो मैं पूरा एनर्जेटिक फील करती हूँ, दिन भर एनर्जी बनी रहती है मेरे अंदर। आप लोग देख रहे हैं मैं रोटी नहीं खा रही, चावल नहीं खा रही, फिर भी मैं बिल्कुल मस्त हूँ, है ना। सारा काम धाम करना, बच्चों को संभालना और उसके बाद से फिर अपना यूट्यूब का काम करना, ये सब बहुत बड़ी चीज़ होती है, सब पे टाइम ही लगता है, <laughs> ठीक है। तो मैं कितना एक्टिव रहती हूँ, है ना। तो एक्सरसाइज से हमें स्टेमिना मिलता है, एक्टिव रहेंगे हम दिन भर। और आप हेल्दी चीज़ें खाइए, वेट लॉस भी होगा, आपको बिल्कुल कमजोरी भी नहीं होगी और आप अपने waighloss journey को एंजॉय कर पाएंगे। नहीं तो ऐसे होता है कि बहुत लोग डाइट करते हैं तो फिर सोचते हैं कि मैं ये नहीं खा पा रही, वो नहीं खा पा रही, तो इससे कहीं ना कहीं वो डिमोटिवेट होते हैं कि क्या यार कैसी ज़िंदगी है कि हमें खाने पीने को नहीं मिल रहा, ठीक है। तो आप उसी चीज़ को इस तरह से, इसीलिए मैं, बाबू नहीं ऊपर रख दो, तो इसीलिए मैं waighloss recipe शेयर करने लगी हूँ। इस तरह से आप बना करके खाएंगे ना, जितनी बार बोलूंगी ना उतनी बार ये ऐसे ऐसे बजाएगा। जब मैं चुप हो जाऊंगी तो चुप, इतना बदमाश है ना, जब मैं बोलती हूँ तो ये पक्का मुझे डिस्टर्ब करता है। गंदा बच्चा।
बात ही नहीं करने देता है, बहुत मुश्किल से शूट कर पाती हूँ टाइम देख देख के। हाँ जी, तो इसीलिए मैं ये रेसिपी शेयर कर दे रही हूँ ताकि आप लोग भी इस इस तरह से बना करके आप खा पाएँ और इंजॉय कर पाएँ अपनी वेट लॉस की जर्नी को। तो इससे ना आपको उबन नहीं होगा और ऐसा बिल्कुल नहीं फील होगा कि हम कुछ खा नहीं रहे हैं, ठीक है। तो चलिए एंड करते हैं यहीं पे वीडियो और मिलते हैं एक अच्छे से ब्लॉग के साथ कल। आज के लिए बस इतना ही। Tata, bye bye, good night, love you, take care, see you soon, bye bye.